Delhi के मुख्यमंत्री Kejriwal ने गुरुवार को 109 हॉटस्पॉट का उद्घाटन किया, जिसमें लोगों को फ्री मिलेगा WiFi. पूरी Delhi में लोगों को Free Wifi देने की सुविधा वाला यह पहला शहर होगा। यह सुविधा अब Kashmiri Gate metro station, ITO bus stand, Mandi House bus stand, Sachivalaya, Indraprastha metro station, DU bus stand और सराय काले खां अड्डे पर लोगों को Free Wifi की सुविधा मिलेगी। मुख्यमंत्री ने कहा कि हर सप्ताह 500 हॉटस्पॉट लगेंगे। उन्होंने कहा कि हॉटस्पॉट के जरिए विश्वविद्यालयों पर मेट्रो स्टेशन पर इस योजना की शुरुआत कर रहे हैं। उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए Arvind Kejriwal से बात की। इससे पहले भी Delhi सरकार यहां के लोगों को 200 यूनिट मुफ्त बिजली, 20,000 लीटर मुफ्त पानी, महिलाओं को बस में मुफ्त सफ़र की योजना भी लागू कर चुकी है। Kejriwal ने कहा, आपने मैनिफेस्टो का आखिरी वादा भी पूरा किया। बस स्टॉपों पर मिलेगी हॉटस्पॉट की सुविधा। Arvind Kejriwal ने इस योजना की शुरुआत करते ही कहा कि अब 4000 बस स्टॉपों पर हॉटस्पॉट की सुविधा लोगों को मिलेगी। साथ ही उन्होंने कहा, WiFi की सुविधा से छात्रों को भी उनकी पढ़ाई में मदद मिलेगी। स्वास्थ्य और शिक्षा के क्षेत्र में लोगों को काफ़ी मदद मिलेगी। बाजार, पार्कों और आरडब्ल्यू एरिया के 7000 हॉटस्पॉट लगाए जाएंगे। हर विधानसभा में 100-100 हॉटस्पॉट लगाए जाएंगे। हालांकि 15GB डेटा मुफ्त मिलेगा हर महीने। मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने कहा है कि 23 से 30 दिसंबर तक 1100 हॉटस्पॉट लग जाएंगे और 6 महीने के अंदर लगभग 11,000 हॉटस्पॉट पूरी Delhi में लग जाएंगे। उन्होंने यह भी कहा है कि हर 500 मीटर पर लोगों को WiFi की सुविधा मिल जाएगी। फिलहाल अभी शुरुआत में हर आधे किलोमीटर में यह सुविधा मिलेगी। प्रत्येक हॉटस्पॉट का दायरा 100 मीटर का होगा। एक हॉटस्पॉट पर 150 से 200 लोग इंटरनेट से कनेक्ट हो सकेंगे।